आपने स्कूल इंडिया से भी खेला है, तो आप कहाँ से हैं, थोड़ा अपने बारे में भी बताएंगे।
मेरा पुराना गांव बहुत जंगल एरिया बोले तो अबूझमाड़ में आता है। आ, स्कूल इंडिया तक पहुंच पाया, संतोष ट्रॉफी खेला, अभी भी खेल ही रहा हूँ।
आप लोग छत्तीसगढ़ लीग जीतने के बाद आप लोगों ने इस लीग के लिए क्वालिफाई किया, तो क्या कुछ टारगेट्स है आगे मैचों के लिए आप लोगों को? छत्तीसगढ़ में narayanpur का डंका बजता है फुटबॉल में, तो क्या कहना चाहेंगे आप लोग?
दूसरा मैच हमने जीता, वो भी बाहर की टीम जो कि अच्छी खासी थी, उसके खिलाफ गोल मार के। अच्छा।
इससे पहले हम लोग मैच हारे थे तो थोड़ा सैड थे। आने वाले मैच में जितना मैच होगा अपना कॉन्फिडेंस है कि हर मैच जीतेंगे।
ये लास्ट मैच हम लोग उधर हार गया था, तो इधर हम लोग जीता।
अभी तो नेक्स्ट मैच हमारा चेन्नई के साथ है, वो भी हमारे को जीतना है कैसे भी। फिर उसके बाद और फिर उसके बाद बेंगलोर के साथ है, वो सब में मेंटली सबको अच्छे से वो प्रिपेयर होके जाना।
नमस्कार, मैं पुष्पेंद्र सिंह ठाकुर, Bastar Varta देखना शुरू कर चुके हैं आप। इन दिनों hero second division I league के मैचेस चल रहे हैं। आज बस्तर संभाग के narayanpur में rkm football academy versus Kerala के मध्य मैच खेला गया, जिसमें narayanpur की टीम विजयी रही। हमारे साथ इस टीम के कैप्टन मौजूद हैं जो स्कूल इंडिया से भी खेल चुके हैं, हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। हमारे साथ rkm academy के कैप्टन मौजूद है। पिछले बार आप लोग Kerala से हार चुके थे, तो इस मनोवैज्ञानिक दबाव था, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
हाँ, पिछले बार तो हम लोग का कुछ दबाव था क्योंकि एक्सपीरियंस नहीं है किसी को बड़े मैचेस का, तो और उनका ज़्यादा बेनिफिट था कि उनका होम ग्राउंड था, इसलिए हम लोग प्रेशर में आके कुछ कुछ गोल खा गए, जिससे हमको हार मिला। लेकिन यहाँ पे अपना जो ग्राउंड सपोर्ट, होम ग्राउंड का जो सपोर्ट मिला और अपने बंदे जो दो तीन मैच खेल के कॉन्फिडेंस आया तो और अच्छे खेले और मैच जीत के दिखाए।
इस मैच के बाद आप लोगों का, का कॉन्फिडेंस बढ़ा होगा, तो अगले मैच में आप लोगों को काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, तो क्या कहेंगे आप?
हाँ, अभी तो दो मैचेस लगातार जीत रहे हैं तो अभी कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ है, तो अभी हम लोग और मेहनत करेंगे और आगे का जो दो तीन मैचेस है उनको लगातार जीतेंगे।
अभी कितने मैचेस होने हैं आप लोगों के और क्या स्थिति है इस टूर्नामेंट में अभी आप लोगों की?
अभी तो हम लोग का टेबल में थर्ड या फोर्थ पोजीशन है, लेकिन अभी लगातार अगर मैचेस जीतते हैं तो हम लोग टॉप में जा सकते हैं।
आपने स्कूल इंडिया से भी खेला है, तो आप कहाँ से हैं, थोड़ा अपने बारे में भी बताएंगे।
अच्छा, मेरा नाम तो suresh dhruw है। मेरा पुराना गांव बहुत जंगल एरिया बोले तो अबूझमाड़ में आता है, लेकिन अभी कुछ सालों से यहीं पे बसे हुए हैं narayanpur के पास में ही। तो मैं यहाँ आश्रम में फर्स्ट क्लास से एडमिशन हुआ, तो यहाँ से मेरे को बहुत सपोर्ट मिला, जिसके बदौलत स्कूल इंडिया तक पहुँच पाया, संतोष ट्रॉफी खेला, अभी भी खेल ही रहा हूँ।
आप लोग छत्तीसगढ़ लीग जीतने के बाद आप लोगों ने इस लीग के लिए क्वालिफाई किया, तो क्या कुछ टारगेट्स है आगे मैचों के लिए आप लोगों का?
हम लोग तो पिछले बार छत्तीसगढ़ लीग विजयी रहे, तो हम लोग एक साल से मेहनत किए कि टीम को अच्छा बनाए, क्योंकि बड़ा लीग है, अच्छे टीम मिलेंगे, तो हम लोग बहुत मेहनत किए। और कोच सर का और आश्रम का तो बहुत मेहनत रहा है कि एक टीम बनाना और इतने लेवल, बड़े लेवल पे खेलना, तो अच्छा सपोर्ट मिला और हमको एक प्लेटफॉर्म मिला आगे जाने का फुटबॉल में।
इतनी बड़ी बड़ी टीमें हैं इस टूर्नामेंट में, तो इतने बड़े बड़े टीमों से जब आप लोग मैच खेलते हैं तो अपना कॉन्फिडेंस कैसे हाई करते हैं?
हाँ, स्टार्टिंग तो हम लोग को मैच में थोड़ा कॉन्फिडेंस कम था क्योंकि हम लोग पहली बार खेल रहे बड़ा लीग, बहुत सारे लड़के नए नए हैं तो कॉन्फिडेंस थोड़ा कम था। अभी लगातार मैचेस खेल रहे, दो मैचेस जीते तो अभी कॉन्फिडेंस धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं।
कैसे आप लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, किस प्रकार से आप लोगों का अप्रोच रहता है? जो आप लोगों ने छत्तीसगढ़ लीग मैच जीता है, किस प्रकार से आप लोगों क्या प्रैक्टिस करते हैं आप लोग?
इसमें तो महाराज जी लोग का जो आश्रम है, बाहर से कोच लेके आए और अपने जो प्लेयर्स अच्छे अच्छे लेके आए और छत्तीसगढ़ लीग जो हम लोग अपने बंदे ज़्यादा खेले तो जीत मिला, तो आगे जाके एक बड़ा लीग करके और अच्छे कोच लेके हम लोग अभी मेहनत किए और अच्छे प्लेयर लेके अभी खेल रहे हैं आगे।
छत्तीसगढ़ में narayanpur का डंका बजता है फुटबॉल में, तो क्या कहना चाहेंगे आप लोग?
हाँ, तो ये लगातार आश्रम का जो बना हुआ है फुटबॉल के ऊपर, वो हमेशा बजते रहता है डंका छत्तीसगढ़ में, क्योंकि अंडर 14 हो, 17 हो, सुब्रतो कप हो या संतोष ट्रॉफी जो भी है। अभी तो एकेडमी चल रहा है फुटबॉल का, तो और बेनिफिट है फुटबॉल के लिए, क्योंकि छत्तीसगढ़ को आगे बढ़ाना है तो यहाँ से भी थोड़ा प्लेयर निकाल रहे हैं।
हमारे साथ और भी प्लेयर्स हैं, इनसे बात करते हैं। मैच जीतने के बाद कैसा लग रहा है?
मैच जीतने के बाद तो बहुत ही खुशी हो रही है क्योंकि लास्ट हमने एक्सपीरियंस नहीं किया था मैच को जीतने का, लेकिन आज दूसरा मैच हमने जीता, वो भी बाहर की टीम जो कि अच्छी खासी थी, उसके खिलाफ गोल मार के अच्छा लगा।
आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा इस मैच में? आप लोग के लिए डू और डाई वाला मैच था, तो मैच से पहले कितने प्रेशर में थे आप?
तो मैच जीत के तो अपने को बहुत खुशी हुआ, पूरे महाराष्ट्र लोग भी खुशी हुआ, rkm पूरा आधा narayanpur भी खुश हुआ है। तो हमको ये मैच खेल के तो बहुत अच्छा लगा। अच्छा, इससे पहले हम लोग मैच हारे थे तो थोड़ा सैड थे, अब मैच जीत के इतना खुशी हुआ है कि बहुत खुश है अपन, एकदम कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ गया है।
आने वाले मैचों के लिए क्या कुछ तैयारी है आप लोगों की?
आने वाले मैच में जितना मैच होगा अपना कॉन्फिडेंस है कि हर मैच जीतेंगे, इतना तो कॉन्फिडेंट अप हो गया है अब। तो अपन वही चाहते हैं कि हमारा पूरा मैच जितना भी बचा है वो अपन जीते, अच्छे से खेले एकदम।
किस प्रकार का एक्सपीरियंस रहा अब तक इस मैच में?
इस मैच में तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, क्योंकि ये लास्ट मैच हम लोग उधर हार गया था, तो इधर हम लोग जीता, 2-1 से जीता और स्कोर ये किया वो किया, तो अच्छा है, अच्छा है।
आप लोगों के लिए डू और डाई वाला मैच था ये।
हाँ, डू और डाई मतलब ऐसा नहीं है, लीग में मैच तो हार हर हाँ, सब मैच हाँ, सभी डू, डू और डाई है, क्योंकि अच्छा खेलना पड़ेगा तो सबको दिखाना पड़ेगा, तो इम्प्रूव सब धीरे धीरे हो रहा है, तो ठीक है।
सब मैच अभी सब डू और डाई है।
नेक्स्ट मैच हमारा चेन्नई के साथ है और भी कोशिश करूँगा अच्छा मैच खेलने का।
Kerala जैसी टीमों के साथ आप लोगों का मैच था, तो मेंटली किस प्रकार आप लोग प्रिपेयर किया?
प्रिपेयर तो पूरा अच्छा ही रहता है, लेकिन इसमें तो और भी अच्छा था क्योंकि मैं हम लोग लास्ट मैच हार गया था, तो इन लोगों को इधर हराना था तो हरा दिया। तो ऐसा कोई बात नहीं है जो पीपीआर लूज करना है, क्योंकि आगे भी खेलने, खेलने के लिए तो हमेशा पीपीआर 100% होना चाहिए।
पिछला मैच आप लोगों ने Kerala के साथ हारा था, तो मनोवैज्ञानिक दबाव आप था, तो कैसे मैनेज किया आप लोगों ने, क्या स्ट्रेटेजी रही थी?
हम लोगों को तो मतलब बदला लेना ही था और हमने ले भी लिया। और फिर ये फैंस लोग का इतना सारा हम लोग के बाद सपोर्ट था, तो बच्चे लोग का, महाराज लोग का, कोच का, तो इसलिए सब मेंटली सब एकदम मतलब सबका प्रिपेयर होके आए थे कि आज कैसे भी जीतना ही है हम लोगों को, और जीत भी गए।
जीतने के बाद मोरल काफ़ी हाई होगा, तो जिसका बेनिफिट आप लोगों को आगे के टूर्नामेंट में मिलेगा, तो क्या कहेंगे आप?
अभी तो नेक्स्ट मैच हमारा चेन्नई के साथ है, वो भी हमारे को जीतना है कैसे भी। फिर उसके बाद और फिर उसके बाद बेंगलोर के साथ है, वो सब में मेंटली सबको अच्छे से वो प्रिपेयर होके जाना है जीतने।
ओके, थैंक यू. तो ये थे विनर्स टीम के प्लेयर्स, इनसे हमने बातचीत की। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही वीडियो को शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।